इतिहास के पन्नों में सुनहरे अक्षरों से लिखी जाएगी तेरी कहानी। कैसे प्रभु को सौंप दी तूने पूरी अपनी जिंदगानी। सच्चाई सफाई सादगी का नारा लगाकर भारत की बढ़ाई तूने शान। इस धरती को गुलिस्तां बनाया तू है शान हिंदुस्तान। कभी दुर्गा कभी शीतला बन वरदानों की वर्षा की, मातृ प्रेम लुटाया सब पर है रूहानी पालना की। तेरी शिक्षाओं की कुंजी ब्रह्मा वत्सों द्वारा पाई है, तेरी यादों को संजोकर एक नई माला बनाई है, एक नई माला बनाई है, एक नई माला बनाई है। Companion of God Dadi Janki.
नमस्कार, ओम शांति। आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है companion of God Dadi Janki कार्यक्रम में। पिछले एपिसोड में हम आदरणीय राजू भाई जी से सुन रहे थे मुरली के विषय में कि डायरेक्ट परमात्मा के ये महावाक्य हैं जिसे सुनकर Dadi Janki जी को इतनी शक्ति प्राप्त होती थी और वो विवेक प्राप्त होता था जिससे वो इस संस्था को इतने सुचारू रूप से चला पाई। आइए हम आगे जानते हैं कि दादी जी की और भी कौन सी प्राप्तियां हुई उनके जीवन में। राजू भाई, आपका बहुत बहुत पुनः स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। हम दादी जी के विषय में और भी बातें आपसे जानना चाहते हैं। आ, हम ये भी जानना चाहते हैं आपसे, जैसे पिछले एपिसोड में आप मुरली के विषय में बता रहे थे कि मुरली आ, सारे ही विश्व में पहुंचती है। तो पहले तो क्या होता था कि एक स्थान से दूसरी जगह कोई चीज़ को पहुंचाना बड़ा मुश्किल था, स्पेशली जो टेक्स्ट के फॉर्म में या ऑडियो हो, कुछ भी हो। तो मुरलियाँ पहले आ, एक मधुबन में चलती थी, फिर समय लगता था उनको पहुंचने में दूसरे स्थान तक। अभी तो हम देखते हैं कि परमात्मा के ये महावाक्य एक ही टाइम पर जो यहाँ चलते हैं वो पूरे विश्व में चलते हैं। तो ये कब से स्टार्ट हुआ?
ऐसा है कि पहले जब साकार बाबा थे तब तो नोट्स लिए जाते थे और वो नोट्स पोस्ट में भेजे जाते थे, पत्र रोज बाबा कहीं ना कहीं भेजते थे, वो मुरली साथ में जाती थी।
जी। जी। हम्म। हम्म।
उसके बाद थोड़ी सी मुरलियाँ जब मैं आया हूँ तो डेढ़ हज़ार दो हज़ार मुरलियाँ प्रिंट होती थी।
जी।
उसके बाद धीरे धीरे मुरलियाँ बढ़ती गई, विस्तार होता गया सेवाओं का।
हम्म।
और पहले हमारे पास दादा आनंद किशोर जी थे जो मधुबन में ही रहते थे, पांडव भवन में, और हिंदी से वो इंग्लिश करते थे, उनकी इंग्लिश बहुत अच्छी थी।
जी जी। हम्म।
जो दादा आनंद किशोर जी थे ना, उनकी इंग्लिश बहुत हाई लेवल की थी और उसको पढ़ना, उसका समझना कई लोग समझ ही नहीं पाते थे।
जी। हम्म।
तो जब विदेश में सेवाएं शुरू हुई और Dadi Janki जी लंदन में रहने लगी, तो Dadi Janki जी ने कहा कि ये इंग्लिश मुरली जो है वो लंदन में ही ट्रांसलेशन होगी, क्योंकि वहाँ की लैंग्वेज कैसी है, वो लोग क्या समझते हैं, उसी अनुसार यहाँ की बहनें ठीक कर सकती हैं।
जी जी। हम्म। जी। हाँ जी।
और मुझे कहा कि आप मधुबन से डायरेक्ट लंदन में मुरली भेजना शुरू करो।
हाँ।
तो मैं कुछ दिन पहले तैयार करके उनके पास भेजता था और वो मुरली ट्रांसलेशन लंदन में होती थी। फिर लंदन से इंग्लिश होकर के अन्य स्थानों पर जाती थी, अपनी अपनी भाषाओं में, इंग्लिश से कोई फ्रांस में, कोई दूसरी लैंग्वेज में, अपने अपने स्थान की लैंग्वेज के हिसाब से ट्रांसलेशन करते थे।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म। जी।
और इसमें बहुत दिन लग जाते थे। कई बार तो यहाँ पर जो आज महावाक्य हमने सुने हैं वो एक मास के बाद, डेढ़ मास के बाद अन्य स्थानों पर सुने जाते थे।
हम्म हम्म हम्म। हाँ।
तो एक बार जानकी दादी जी मधुबन में आई थी और दादी के सामने मुझे बुलाया और दादी को मेरी कंप्लेन की रीति से मुस्कुराते हुए कहा, दादी ये जो है ना भाई, ये मुझे बासी खाना खिलाता है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं सोचने लगा, मैं बासी खाना खिलाता हूँ, दादी क्या बोल रही है।
<laughs>
दादी को मैंने बोला, दादी मैं भंडारा नहीं संभालता, मैं भोजन नहीं बनाता हूँ, मैं बासी नहीं खिलाता। तो दादी हंसने लगी, कहती नहीं नहीं, वो तो भोजन शरीर का है, जो तुम बुद्धि का भोजन है, मन का भोजन है, जो मुरली है, वो मुझे एक महीने के बाद, दो महीने के बाद मिलती है।
हाँ, जो बुद्धि का भोजन। जी जी जी। हम्म हम्म हम्म।
तो बासी नहीं हुआ तो मधुबन में जो चलता वो मुझे मिलना चाहिए।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो बड़ी दादी कहती है, देख भाई कैसे हो सकता है, उस समय साइंस के साधन भी इतने नहीं थे। तो मैंने हाँ तो कर लिया, क्योंकि मैं दादियों के सामने कभी ये नहीं कहता था नहीं हो सकता, कैसे होगा, लेकिन एक संस्कार ही डाला हुआ था।
हाँ जी। हाँ जी।
दादियों ने कहा माना हो जाएगा।
जी।
तो फिर मैंने उसको पहले से ही, क्योंकि मुरलियाँ तो हमारे पास सब स्टॉक में रहती ही हैं, तो उनको हमने पहले से ही तैयार करना शुरू किया।
हम्म।
और तैयार करके दो महीने पहले, ढाई महीने पहले तैयार करना, फिर सबको भेजना।
हम्म हम्म।
फिर धीरे धीरे बाबा भी देखता है, साइंस के साधन आते गए, हम लोग कंप्यूटर सीखे, कंप्यूटर कोई बाज़ार से बाहर से सीख के नहीं है, मधुबन में बाबा के घर में ही सीख लिया।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और सीखने के साथ साथ इन मुरलियों को फिर ईमेल निकला, साधन आए, इंटरनेट आ गया, तो इसके आधार से बहुत सहज हो गया।
हम्म। जी।
प्रिंटिंग में भी हम दो महीना डेढ़ महीना पहले मुरली दे देते हैं, ताकि समय पर पोस्ट जाए और सभी एक दिन जो यहाँ की मुरली है वो सभी एक साथ सुन सकें।
हम्म। जी।
तो इसकी मैं समझता हूँ आज से पंद्रह सोलह साल पहले इन सेवाओं का हमने प्रारंभ, दादी जी थी, बड़ी दादी जी, उनके सामने ही ये सेवाएं शुरू की थी पाँच छः साल पहले।
अच्छा। हम्म।
दादी जी के कहने से, और तब से लेकर के एक लक्ष्य रखा कि जो भी लैंग्वेज है, जितनी भी हैं, हमारी 18 भाषाओं में, 18 लैंग्वेज के अंदर इंटरनेट पर मुरली है और उन सबका पासवर्ड लंदन से ही सप्लाई होता है, और लेकिन हम भी यहाँ से देते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी।
हर भाषा, हमारे भारत की कितनी भाषाएं हैं, तम साउथ साइड की 4-5 भाषाएं हैं, मलयालम है, कन्नड़ा है, तेलुगु है, तमिल है, इधर पे उड़िया है, पंजाबी में भी अभी ट्रांसलेशन होती है।
जी, साउथ साइड की अलग है, जी। हम्म। जी।
ऐसे बहुत सारी भाषाओं में मुरलियाँ भारत की लैंग्वेज में भी ट्रांस ट्रांसलेशन होती हैं।
हम्म।
लेकिन विदेश की भी अलग अलग भाषाएं हैं।
हम्म।
मैं कुछ दिन पहले रसिया में गया तो रसियन भाषाओं में मुरली ट्रांसलेशन, लेकिन उन्होंने हिंदी से मुरली ट्रांसलेशन करना शुरू किया।
जी, जी। हाँ।
उन्होंने खुद हिंदी सीखी पहले और हिंदी से वो लोग कर रहे थे।
हम्म।
तो ऐसे हर भाषा में ट्रांसलेशन हो और ट्रांसलेशन होने के बाद उनको समय पर मिले।
हम्म।
तो पहले तो हमारे पास एक ही साधन था, बुक पोस्ट पोस्ट होती थी, लेकिन बाद में जो साइंस ने साधन दिए, इंटरनेट दिया, ईमेल दिए, तो इसके माध्यम से हम लोग फिर एक महीने पहले सब स्थानों पर मुरली भेज देते हैं।
जी। जी। जी, ईमेल आया। हम्म।
जहाँ जहाँ ट्रांसलेशन होती वहाँ पहले जाती है और वो लोग उसको सेट करके ट्रांसलेशन करके फिर हमें देते हैं।
हम्म। हम्म।
इंटरनेट पर रखा जाता है या लंदन से हम रखवा देते हैं और पूरी भाषाओं को जो चाहिए सुन भी सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं।
हम्म।
कई प्रकार की सुविधाएं रखी गई हर भाषा को।
हम्म।
और अभी समय अनुसार मैं समझता हूँ चाहे किसी भी कोने में बाबा का बच्चा हो, उसको उसी डेट की मुरली मिलनी चाहिए।
हम्म।
तो आज 10 लाख से भी अधिक परिवार जो इस विद्यालय का जुड़ा हुआ है, कई जगह पर कई कोने में गीता पाठशालाएं हैं, सेंटर्स हैं, उन सब जगह पर ये महावाक्य एक साथ चलते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
और उसकी सेवा की जिम्मेवारी दादियों ने मुझे दी थी। तब से लेकर के मैं इसको ध्यान रखता हूँ कि मैं कुछ दिन पहले ही, कि कम से कम 3 महीने पहले मैं तैयार कर दूँ, फिर प्रिंटिंग में दूँ और फिर उसके साथ बाहर जाए, दूसरे स्थानों पर जाए, तो समय पर सब तैयार करें और समय पर सबको मिले।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस प्रकार से मुरलियों की सेवा मिली और अभी ऐसे ही चल रही है।
जी। जी, बहुत अच्छा। हम जब दादियों की बात करते हैं तो आप तो इतने शुरू से इस संस्था के साथ जुड़े रहे और सभी दादियों को आपने देखा है, तो उस दादियों का, जैसे जानकी दादी का बाकी सब दादियों के साथ ये संगठन जो था इन सब दादियों का, तो संगठन की क्या विशेषता थी?
इन संगठन में एक मैंने जो बात देखी कि बाबा के अव्यक्त होने के बाद दादियों ने एक लक्ष्य रखा कि मुझे बाबा के हर श्रीमत को दृढ़ता के साथ पालन करना है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
और बाबा की श्रीमत है बच्चे एक हो करके रहना। तो दीदी और दादी पहले जो हमारी मुख्य बनी दो दादियां, जिनको बाबा अव्यक्त होकर के दोनों के ऊपर कलश रख करके दीदी मनमोहिनी और दादी प्रकाशमणि की जोड़ी बनाई।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन सभी दादियों के अंदर ये संस्कार डाला हुआ था कि जिसको भी बाबा निमित्त बनाए वो जैसा कहें वैसा ही आपको करना है।
हम्म। जी।
और इन बहनों ने इसी तरह से दादियों ने कहा माना बाबा ने कहा, उसी तरह से उनको रिस्पेक्ट दिया।
हम्म। हम्म।
ज्ञान सरोवर बना, विस्तार हुआ सेवाओं का। बड़ी दादी ने जब कोई बात कही कि आपको ये करना है, आपको यहाँ रहना है, आपको यहाँ जाना है, सदा इन्हों के मंत्र रहा हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
हम्म। हाँ जी। हम्म।
कभी कोई क्वेश्चन मार्क उठा उठाया ही नहीं, क्योंकि बाबा ने इनको गद्दी दी है, ये बाबा के स्थान पर बैठी हैं, इसलिए दीदी और दादी का इतना रिस्पेक्ट रखा।
जी। जी। हम्म।
जबकि जानकी दादी ने जब 1974 में इनके लिए आया कि आपको लंदन जाना है, विदेश जाना है, तो एक ही बात कही थी कि दादी मुझे इंग्लिश नहीं आती, मैं क्या करूँगी जाके।
हम्म। हाँ जी, हाँ जी। हम्म। हाँ जी।
तो बाबा ने दादी को कहा, अव्यक्त बाबा जब गुलजार दादी के तन में आए, बाबा ने कहा बच्ची यहाँ जा, वहाँ जाना और मधुबन का मॉडल बनाना।
हम्म। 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 जी।
तो बाबा ने, दादियों ने फिर क्या किया, जो बाबा के कमरे में ट्रांसलाइट थी बाबा की, उसी की कापी जानकी दादी को दी और वही लेकर के दादी गई और लंदन में सेम मधुबन का मॉडल बनवा दिया।
हम्म। हम्म। जी। हाँ जी।
वहाँ से उन्होंने विस्तार किया सेवाओं का। तो Dadi janki ने बहुत दिल से बड़ों को रिस्पेक्ट दिया, जो कहा जैसे कहा दादी ने हाँ जी किया।
हम्म। हम्म।
और इन सब की दादियों का एक संगठन था, ऐसे नहीं तीन चार दादियाँ थीं, एक बहुत अच्छा संगठन था।
हम्म। हम्म।
हमारी दादी चंद्रमणि दी जी, क्योंकि दीदी ने जब 83 में शरीर छोड़ा तो अव्यक्त बाप दादा शाम को आए, संस्कार के बाद बाबा को बुलाया गया और बाबा ने सभी दादियों को ऐसे बुलाया सामने।
हम्म। हाँ। हम्म। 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 जी।
उसमें दादी चंद्रमणि थी, दादी शांतामणि जी थी, दादी मनोहर इंदिरा जी थी, दादी रतन मोहिनी जी थी।
हम्म। जी। हाँ जी। हम्म।
इन सब दादियों को सामने बिठा के कहा कि अब सबको एक होकर के रहना है। जानकी दादी सह मुख्य प्रशासिका के रूप में रहेंगी, लेकिन वो यहाँ नहीं रहेंगी।
हाँ। हम्म।
बाबा ने कह दिया आपको लंदन में ही रहना है, क्योंकि विदेश की सेवाओं का कार्य आपको देखना है।
अच्छा। जी, जी।
इसलिए दीदी के अव्यक्त होने के बाद दादी ने, बाबा ने दादी जानकी जी को मधुबन में नहीं रखा, उनको लंदन में भेज दिया और दादी को कहा कि अभी तुम इन दादियों को अपना साथी बनाओ।
जी। जी, जी।
चंद्रमणि दादी, मनोहर दादी, इन दादियों को बड़ी दादी जी ने साथ रखा और साथ लेकर के फिर जो भी जैसे दीदी के समय सेवाएं चल रही थी, ऐसे इन दादियों ने भी उनको साथ दिया।
हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म।
कई सेवाएं ऐसी थी जो अंदर की थी, मान लो जैसे पत्रों का जवाब देना है, अंदर की कारोबार को देखना है, वो फिर हम सब जो साथी थे सबको दादियां बुलाती थी, मीटिंग करती थी।
हम्म। हम्म। क्या आपने कभी दादियों के अंदर ऐसी भावना देखी या ऐसी भावना देखी कि एक दूसरे के प्रतिनिधि हैं, एक दूसरे के कॉम्पिटिटर्स हैं, आगे हम मैं आगे रहूं?
नहीं नहीं, इन्होंने इन्होंने कभी भी ये समझा नहीं मैं बड़ी हूँ।
हम्म, जी, जी।
सबसे बड़ी विशेषता यही थी कि ये एकदम ये नम्रता का अवतार बन करके रही।
हम्म। जी, जी।
उन्होंने दूसरों को ही आगे किया। हम लोगों को कहती थी नहीं तुम जो कर रहे हो बहुत अच्छा कर रहे हो।
हम्म। हाँ जी।
कभी ये नहीं कहा कि मेरा नाम हो या तेरा नाम हो, ये सब बाबा का नाम हो।
हम्म। हम्म। जी।
हमने दादी के अंदर एक विशेषता देखी। मेरा एक छोटा सा अनुभव ये रहा, मैं बहुत छोटा था जब आया, आयु में भी छोटा था, ज्ञान में भी छोटा था।
हाँ। हम्म, हम्म। हम्म।
और मधुबन के अंदर एक ही हाल था, छोटा हाल, जिसको हम हिस्ट्री हाल कहते हैं।
हम्म, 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 हम्म। जी।
पहले वही एक हाल था पांडव भवन में।
पांडव भवन में, जी।
और मैं जब बाबा के महावाक्य नोट करता था तो दादियों को ये रहता था पूरी रात इसने लिखा है, ये मुझे सुनाए क्या लिखा है।
हम्म। हाँ। अच्छा।
अब सुनाने के लिए गद्दी पर मुझे बिठा देती थी और बाहर सामने कोई सोफा नहीं, कोई गद्दी, कोई कुर्सी नहीं, सब दादियाँ पट में ऐसे बैठती थी।
हम्म। हम्म। अच्छा।
दीदी बैठी हैं, दादी बैठी हैं और मैं मुरली सुना रहा हूँ बाहर ऊपर बैठ करके कि मैं रात भर बाबा ने क्या बोला है।
<laughs> जी।
तो मैं तो कांपता था, कभी बार डर जाता था, बहुत डर जाता था कि इतनी बड़ी दादी मेरे सामने बैठी हैं, दीदी बैठी हैं और मैं इनको सुनाऊं।
लेकिन ये बहुत सौभाग्य की बात है। हाँ। हाँ।
तो कहती थी नहीं, तुमको दादी ने बिठाया यहाँ पर, बाबा ने बिठाया है, तुम निर्भय होकर के सुनाओ, बाबा के महावाक्य सुना रहे हो, तुम अपने नहीं सुना रहे हो।
हाँ। हम्म। हाँ जी।
तो इतनी निर्माणचित वो थी।
हम्म।
निर्माणता के कारण कोई ने भी कोई बात अगर कही है तो उनको बहुत रिस्पेक्ट देती थी।
हम्म।
एक बहुत बड़ी विशेषता थी, बाबा कई बार हमें सिखाते हैं ये बात कि कभी भी किसी की राय को कट नहीं करना।
हम्म। हम्म। हाँ जी। हम्म।
अगर कट कर दोगे तो उसको अपमान फीलिंग होगी, भले उसकी राय उस समय आपको लगती है ठीक नहीं है, लेकिन तुरंत कट नहीं करना।
हम्म। हम्म। हम्म।
और दादियों ने इस बाबा की इस बात को बहुत अंडरलाइन किया।
जी।
हमने कोई भी बात उनके आगे रखी या किसी दादी ने कोई भी बात रखी, हाँ जी देखेंगे, बहुत अच्छी बात है, इस पर विचार करेंगे, काटा नहीं उन्होंने, सम्मान दिया।
हम्म। हम्म। जी, जी। जी। जी।
और अगर लगता था ये ठीक नहीं है तो बाद में उसको अलग से बुला के कहा कि ये करने से ये नुकसान हो सकता है, इसलिए तुमको मैंने उस समय नहीं कहा, लेकिन ऐसी बात मेरी समझ में आती है गलत है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो इस तरह से उन्होंने हैंडलिंग किया, माना किसी के सम्मान को, किसी की राय को उन्होंने काटा नहीं, इसलिए सारा संगठन एक होकर के रहा।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अगर हम मान लो आज कोई हमारे पास आता है अपनी राय देने के लिए और मैं कहता हूँ नहीं तुम गलत है, ये ठीक नहीं है, ये नहीं हो सकता है, तो वो आगे के लिए आपके पास आना ही बंद कर देगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपकी राय को हमने स्वीकार किया, ठीक है, आपकी बहुत अच्छी राय है, मैं इस पर विचार करूंगी या अपने संगठन में पूछूंगी, बड़ों से पूछूंगी।
हम्म। जी, बिल्कुल।
तो ये जो उनकी हैंडलिंग थी, उस हैंडलिंग के आधार से इतनी सब दादियों को उन्होंने एक करके चलाया।
हम्म। जी।
कभी भी किसी को ये नहीं कहा तुम छोटी है, तुम बड़ी है, सब समान है और सबको बाबा को प्रत्यक्ष करना है, कोई एक का नाम ना हो, सब बाबा की तरफ है।
हम्म।
सी फादर फॉलो फादर, कभी दादी को नहीं फॉलो करना, दीदी को फॉलो नहीं करना, बाबा को फॉलो करना।
हम्म। जी।
तो एक को सामने रखा, इसलिए संगठन एक होकर के रहा और एक की मत पर चल करके एक दूसरे को रिस्पेक्ट दिया, रिगार्ड दिया, सबको आगे बढ़ाया, अपने से भी आगे रखा, इसलिए संगठन में कभी फूट नहीं पड़ी।
हाँ। हम्म। जी। हम आपसे ये भी जानना चाहते हैं, जैसे जब dadi janki, अ, इस संस्था के हेड बने, अ, दादी प्रकाश मणि जी के जाने के बाद, तो और क्या-क्या संस्था की सेवाओं में परिवर्तन आया?
सेवाओं में तो विश्व सेवा की कई प्लानिंग हमारी साल में एक बार बनती हैं, उसी अनुसार सेवाएं तो वृद्धि को प्राप्ति रही हैं।
जी। हाँ जी।
लेकिन Dadi Janki जी की एक बहुत अच्छी धारणा रही है कि मुझे हर एक की पालना करनी है और ज्ञान योग से पालना करनी है।
हाँ। हाँ। हम्म, हम्म।
कभी भी उनके आगे कोई विघ्न आया, कोई बातें कोई ने लिखी, नेगेटिव बातें का समाचार आया, तो कहती थी इसके लिए मेरे कान नहीं है, मैं इन नेगेटिव बातों को सुनती नहीं हूँ।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
वैसे भी दादी को एक कान से कम सुनता था, तो कहती थी बाबा ने शायद मुझे इसके लिए बहरा बनाया है।
अच्छा। अच्छा।
मैं कभी भी व्यर्थ बातें नहीं सुनना चाहती। मैं कभी सुनाने की कोशिश करता था कि दादी ऐसा पत्र आया, इसका क्या होगा, तो कहती थी डोंट थिंक।
हम्म। हम्म।
अब डोंट थिंक कहती थी तो मैं कहता दादी ऐसा कैसे होगा, संकल्प तो सारा कल्प चलते हैं, सोचना ही नहीं, ऐसा कैसे होगा।
हम्म। जी।
तो कहती थी जो मेरे काम का नहीं वो नहीं सोचना, न उसका उत्तर देना।
हम्म। अच्छा।
तुम नेगेटिव पत्र आया उसको चुपचाप फाड़ के डिब्बे में डाल दे,
हम्म। अच्छा।
उसका उत्तर ज्ञान युक्त दो, ज्ञान योग दो, क्योंकि ये विघ्न, ये नेगेटिव बातें वहाँ ही पैदा होती हैं जहाँ पर ज्ञान और योग का ध्यान नहीं है।
हम्म। हाँ जी।
जहाँ ज्ञान योग की शक्ति वहाँ नेगेटिव हो ही नहीं सकता।
जी, जी।
इसलिए परमात्मा ने हमें जो सिखाया है कि बच्चे व्यक्त और व्यर्थ बातों से मुक्त रहो। दादी जी हमेशा हमारे ध्यान खिंचवाती थी, अगर यहाँ विघ्न आ रहा है तो देखना वहाँ कुछ न कुछ व्यक्त और व्यर्थ बातें होंगी, आप ज्ञान और योग की शक्ति से उसको उसे ठीक कराओ।
जी। हम्म, हम्म। अच्छा। जी।
तो कभी भी उन्होंने नेगेटिव बातों को ध्यान नहीं दिया, पॉजिटिव रूप लेकर के उस बात में ज्ञान और योग की शक्ति को भरा।
हम्म। हम्म।
इसके कारण उन्होंने इतने बड़े विश्व की सेवा में निर्विघ्न रही और सबको निर्विघ्न बनाया।
हम्म। हम्म।
कई प्रकार की बातें उनके सामने आती थी, उनका एक लक्ष्य था।
हम्म।
अंतिम बातें मैं आपको कुछ सुनाना चाहता हूँ।
हाँ जी।
दादी जी फरवरी मास में हॉस्पिटल में गई और मैंने दादी को बहुत नज़दीक से देखा है कि उन्होंने कई बार मौत पर विजय प्राप्त की है।
जी। हम्म। हाँ जी। बीच बीच में दादी का स्वास्थ्य ऊपर नीचे।
पहले एक बार स्वास्थ्य बिगड़ता गया, क्योंकि 98 में जब दादी बीमार पड़ने लगी तो 98 में मेरे को एक बार बुलाया, तो कहती है राजू तुम मेरा विल लिख।
हाँ। हाँ जी।
मैंने कहा दादी क्या विल करेंगे, आपके पास क्या है?
अच्छा। हाँ।
तो कहती है मैंने तो सब कुछ बाबा को अर्पित कर दिया, लेकिन एक विल बना के रखो। मैंने क्या रखूं? कहती है तुम लिखो कि मेरे मरने पर कोई भी अर्थी पर खर्चा नहीं होना चाहिए, जब मैं शरीर छोड़ूं तो कोई को भी फूल चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है।
जी। <laughs> हम्म।
मैंने आज तक अपने लिए दो पैसा भी खर्च नहीं किया है और मेरे अंतिम समय में भी कोई खर्चा नहीं होना चाहिए।
जी।
तो मैंने हंसने लगा, हमने दादी ये विल लिखने का कोई फ़ायदा नहीं है।
हम्म।
कहती क्यों? हमने कहा ऐसा कैसे होगा, संस्था की हेड एक मुख्य प्रशासिका वो अगर शरीर छोड़ेगी तो उसके शरीर के समय शरीर छोड़ने पर कोई आएगा नहीं, कोई को फूल नहीं चढ़ाएगा, किसको मना किया जाएगा, भावनाएं होंगी सबकी।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। हाँ जी।
कहती नहीं तुम लिख के रख, और मेरे से ज़बरदस्ती लिखवाया।
हाँ। अच्छा।
मैंने लिखा।
हम्म।
फिर मैंने देखा, एक दो बार और भी देखा कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि दादी चली जाएंगी, क्योंकि जब मैं ये एक बार बीमार पड़ी तो दो दिन तीन दिन तक हॉस्पिटल में आईसीयू में भर्ती थी अहमदाबाद में।
हम्म। हाँ। हाँ जी।
दो दिन बोली नहीं, और एक दिन रात को बोलती हैं, अचानक हंसा बहन बाजू में थी कि तुम राजू को बुलाओ, पहला शब्द निकला।
जी। हम्म। हाँ। हम्म।
तो उसको ये आया कि राजू को दो बजे रात को पहली बार दो तीन दिन के बाद बोलने पर बोल रही, उसको बुलाओ।
हम्म। हम्म।
तो बोली दादी वो राजू तो आबू में है, आप अहमदाबाद हॉस्पिटल में हैं और अभी रात के दो बजे हैं, वो कैसे आएगा?
हम्म। जी।
तो कहती अच्छा दो बजे हैं। फिर थोड़ी देर रुक गई, सो गई।
हाँ।
फिर चार बजा, पौने चार बजा, फिर कहती अभी तो पौने चार बजा, अभी उठ गया होगा, फ़ोन करो उसको, बुलाओ।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म।
तो फिर हंसा बहन ने सोचा कि वो तैयार होके योग के बाद मैं फ़ोन करूँ। मुझे पाँच बजे फ़ोन किया।
हम्म। जी।
जब फ़ोन आया तो कहती है राजू तुमको पहली बार इतने दो तीन दिन से इतनी सीरियस होने के बाद बुला रही है, आप आओगे?
हम्म।
ज़रूर आऊँगा। मैं गया, यहाँ से मैं गया, नौ बजे के लगभग पहुँचा अहमदाबाद।
हाँ। जी।
जब ऊपर गया तो एक तो आईसीयू में जाने नहीं दे रहे थे, दादी आईसीयू में भर्ती थी।
जी। जी।
तो दादी को वहाँ संकल्प आ गया, वो पहुँच गया होगा। अंदर अंदर इतना उनका लाइन क्लीन थी।
जी।
तो कहती है अभी वो पहुँच गया होगा, तुम बाहर जाओ और उसको अपनी जगह भेज दो।
हम्म।
तो मैंने सोचा पता नहीं कौन सी सीरियस बात है। तो मैं अपना मोबाइल ऑन करके और हंसा बहन की सीट पर मैं गया, वहाँ बैठा जाके, और अपना मोबाइल दादी के अंदर चादर के अंदर जो ओढ़ा हुआ था उसके अंदर रख दिया।
हम्म। हम्म।
मैंने दादी आपको कुछ कहना है, कुछ बोलना है, बोलो, मैं आ गया।
हाँ।
तो दादी कहती है सारे विश्व के बच्चों का सबका संकल्प चल रहा है दादी बीमार है और मैं बीमार नहीं हूँ,
हाँ। हम्म।
मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तुम सबको मेरी तरफ से याद पत्र लिखो और सबको याद भेजो कि मैं बीमार नहीं हूँ, ये थोड़ा हिसाब किताब शरीर का आया है, वो ठीक हो गया है, ठीक हो जाएगा, आप सब निश्चिंत रहो, योग करो।
हम्म।
ऐसे चार पांच लाइनें ही बोली और बोलने के बाद मुझे दृष्टि दी, बहुत प्यार से देखा और छुट्टी दी।
हम्म। हम्म।
मैं बाहर आ गया। तो हंसा बहन कहती क्या बोला? हमने कहा यही बोला। बोली ये तो मेरे को भी बोल सकती थी, लेकिन दादी का जो फेथ था कि इसको जो मैं बोलूँगा बोलूँगी वो सारे विश्व में चला जाएगा, इसलिए मुझे बुलाया।
हाँ। जी। जी।
और बुलाने के बाद थोड़ी देर के बाद दो तीन चार घंटे के बाद गुलजार दादी मिलने गई।
हम्म। जी।
तो दादी को दृष्टि देती रही, लेती रही, लेकिन बोली कुछ नहीं।
हम्म।
गुलजार दादी ने सुनाया बाबा आने वाला है दो दिन के बाद, मैं मधुबन जा रही हूँ और बीस हज़ार लोग वहाँ पहुँचे हुए हैं।
हम्म। जी।
अब दादी के अंदर बस संकल्प चलने के, बीस हज़ार मधुबन में आए हैं, मैं हॉस्पिटल में हूँ। गुलजार दादी वहाँ से छुट्टी लेके आई।
हाँ।
फिर डॉक्टर को दादी ने बुलाया, बोला मुझे छोड़ो यहाँ से।
हम्म। जी।
अब डॉक्टर कहे दादी चार पाँच दिन आप रेस्ट करो, अभी आपको नहीं छुट्टी मिल सकती।
हाँ।
मैं कहती हूँ तुम मुझे ठीक कर सकता है। बड़े अच्छे शब्द थे दादी के।
तो डॉक्टर कहता है प्यार से कि दादी ठीक करने वाला तो ऊपर वाला है, मैं तो प्रयास कर सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
बोले जब तुम प्रयास कर सकता और ठीक करने वाला ऊपर है तो तुम मुझे बांध के क्यों रखा है, मुझे छोड़ दे, वो ठीक कर देगा अपने आप।
हम्म। हाँ जी।
और दादी ने हॉस्पिटल से छुट्टी ले ली और छुट्टी लेकर के सीधा ही कार मंगाई और मधुबन आ गई।
जी। हम्म।
और यहाँ बीस हज़ार की सभा में, कमरे में नहीं गई, बीस हज़ार की सभा में जाके क्लास कराया और क्लास कराने के बाद वो ठीक हो गई।
हम्म। अच्छा। ठीक हो गई।
तो ऐसे कई बार उन्होंने मौत को भी मात दे दी, विजयी बन गई।
जी। जी। हम्म।
तो इस बार भी जब फरवरी में उनके समय हॉस्पिटल में थी तो मुझे फ़ोन किया और मैं विजयवाड़ा में था।
जी। हाँ। अच्छा।
दादी की डायरेक्ट फ़ोन लास्ट में मेरे को तेरह फरवरी को आया।
जी।
तो मैंने कहा दादी मैं चार दिन के बाद आ रहा हूँ और मैं आपको आते ही मिलूँगा।
हम्म।
कहती तुम हो सकता तो अभी आ जा।
हम्म।
अब मैं विजयवाड़ा में कोई ट्रीटमेंट ले रहा था।
हम्म।
जब मैं आया सत्रह तारीख को तो मैंने कहा हंसा बहन को फ़ोन करवाया, हमने कहा मैं आ रहा हूँ। तो बोली अभी तो नहीं आना क्योंकि अभी आईसीयू में दादी चली गई और अभी बिल्कुल किसी को मिलने नहीं देते।
हाँ। हम्म।
वो लास्ट उनका फ़ोन था और उनकी तरफ से मैंने याद प्यार सभी सेंटर्स को लिखी कि दादी जी ने ऐसे याद दिया है सबको और वहाँ से संदेश दिया है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद मेरा फिर बात नहीं हो पाई, लेकिन दादी इतना उपराम होती गई और लास्ट तक भी मुझे याद किया।
हाँ।
हंसा बहन सुना रही थी, फिर वतन से भी संदेशी के द्वारा मेरे को याद प्यार भेजी कि राजू को मैंने कहा था उसको कहना जो सेवा कर रहा था जैसे कर रहा था वैसे करता रहेगा।
अच्छा। जी। जी।
तो ऐसे दादी का बहुत नज़दीक से संबंध रहा और कई बार हमने देखा कि उन्होंने कभी शरीर का परवाह नहीं किया, बहुत उपराम रही और लास्ट में पूरे ज्ञान का एसेंस किसमें सुनाया, मैं कौन मेरा कौन।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे करके दादी ने हम सबको प्रेरणा दी।
जी, जी।
हम सबने यही सीखा कि सदा उपराम रहना।
हम्म।
और उन्होंने जब शरीर छोड़ा तो लॉकडाउन का समय, एक भी कोई नहीं आ पाया इतने देश विदेश के, नहीं तो अगर ऐसे समय पर ठीक समय पर छोड़ते तो लाखों लोग यहाँ इकट्ठे होते, कितनी फूल मालाएं चढ़ती, लेकिन जो उन्होंने विल लिखाया था वो सचमुच उनका साकार हुआ, कोई भी फूल भी नहीं चढ़ा पाया और केवल चालीस पचास लोग जो उनके सन्मुख आ पाए वही ने अंतिम दर्शन किए।
हम्म। हाँ जी। हम्म। हाँ, इतनी बड़ी दादी शरीर छोड़े तो जी, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ऐसी दादी थी, उनके संकल्पों में इतनी शक्ति थी, जो संकल्प किया वो सिद्ध हुए।
हाँ। तो भाई साहब, आप हमारे दर्शकों को कुछ चंद शब्दों में क्या प्रेरणा के शब्द कहेंगे जो दादी जी ने हम सबके लिए जो शिक्षाएं छोड़ी उसके आधार पर?
हम तो यही कहेंगे जैसे दादी जी ने इतनी पालना देते हुए, देश विदेश की सेवा करते हुए अपनी स्थिति बहुत उपराम, न्यारी, प्यारी बनाई, सबको पालना दी, सबको सम्मान दिया, ऐसे ही हम सभी भी दादी के कदम पर कदम रखते हुए बाबा के इस रहे हुए कार्य को, जो स्थापना का कार्य रहा है, क्योंकि दादी के अंदर एक संकल्प था कि हमें कैसे भी करके बाबा को प्रत्यक्ष करना है और श्री कृष्णपुरी को देखना है।
हम्म। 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 जी, जी।
तो हम सब उस वैकुंठ की दुनिया का, सतयुग की दुनिया का आवाहन करें और अपनी स्थिति को बिल्कुल न्यारा प्यारा उपराम बना करके बाबा के रहे हुए कार्य को पूरा करें, संपन्न करें और खुद संपन्न बन करके बाबा के साथ चलें और फिर नई दुनिया की स्थापना हो, भारत हमारा स्वर्ग बने।
हम्म। हम्म। जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए इस कार्यक्रम में। तो देखा आप सभी ने कि दादी जी की वाणी में जो मिठास और शक्ति थी वो उस परमात्मा की मधुर मुरली के कारण थी, जिसको दादी जी ने अपने जीवन का अहम हिस्सा बनाया था। निश्चय ही परमात्मा के उन महावाक्यों में इतनी शक्ति है जो किसी को भी महान बना सकते हैं। दादी जी के जीवन की और भी विशेषताओं को जानते रहेंगे इस कार्यक्रम के माध्यम से। आज के लिए बस इतना ही, आज्ञा लेते हैं। नमस्कार, ओम शांति।